नमस्कार दोस्तों, आप हैं अपनी ही गुड लिविंग चैनल पे और भाई आज कुछ ऐसे पौधों के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि हर किसी के garden में देखो होने ही चाहिए और मेरी तो खुद की वो पसंद है। और फिर आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको भी ये प्लांट अच्छे लगते हैं नहीं। सारे के सारे तो नहीं डिस्कस हो पाएंगे, Plants तो बहुत सारे हैं, लेकिन कुछ ऐसे कॉमन से प्लांट है, किसी में फूल आते हैं किसी में नहीं भी आते, लेकिन वो प्लांट अगर घर में हो तो घर की खूबसूरती बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं। फिर पहला प्लांट है मेरा भाई, मेरा जो बहुत सुंदर प्लांट है जो मुझे देखने में अच्छा लगता है, ये है एरोकेरिया। और ये प्लांट दोस्तों अगर आप घर में लगाते हो, कोई भी आपका आउटडोर शेडी एरिया है, तो वहाँ ये इतना सुंदर लगता है देखने में भी। और सबसे ज़्यादा बड़ी बात, कोई इतनी केयर भी नहीं करनी पड़ती, इसकी मेंटेनेंस भी नहीं है। एक बार अगर आपके garden में अच्छे से चल गया तो ये देखने में बहुत खूबसूरत लगता है। और ये मेरा पर्सनल मानना है कि आपके घर में ज़रूर होना चाहिए। और अगर आप वाकई में कोई अपना ग्रीन कॉर्नर बना रहे हैं आउटडोर और आप चाहते हैं कि gardening को एंजॉय करूं मैं एक साइड में बैठ के, तो वहाँ ये प्लांट बिल्कुल परफेक्ट है और वहाँ ये आपको ज़रूर रखना चाहिए। उस एरिए की खूबसूरती को ये बढ़ा भी देगा और धीरे धीरे जब इसकी ग्रोथ होगी तब तो भाई वो देखते ही बनेगी और ज़्यादा सुंदर ये प्लांट फिर लगता चला जाएगा जैसे जैसे ये ग्रो करेगा आगे आगे। तो भाई मेरा फेवरेट है ये, और जिस जिसके घर में है ये वो मुझे कमेंट करके बताना कि वाकई में आपका फेवरेट है या नहीं है। नेक्स्ट प्लांट अभी ये इस तरह के जो प्लांट होते हैं ना, मोस्टेरा हो गए और मनी Plants हो गए और एलिफेंट ईयर वाले प्लांट हो गए, मतलब जिनके बड़े बड़े साइज के पत्ते होते हैं। तो ये प्लांट भी दोस्तों एक बहुत सुंदर एक ब्यूटीफुल व्यू दिखाते हैं आपके garden का। और वही जो मैं कह रही हूँ कि जहाँ आप एरोकेरिया रख रहे हो या अपना ग्रीन कोई एरिया बना रहे हो बैठने का, सिटिंग का, आ, क्योंकि आजकल एक बहुत सुंदर सा ट्रेंड चल गया है कि आप एक अपना ग्रीन कॉर्नर बनाते हो बैठने का, तो वहाँ के लिए बिल्कुल परफेक्ट प्लांट है और देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं। और ऊपर से जो इसकी कटी हुई पत्तियां हैं, मोन्स्टेरा बोलते हैं इसको, तो जब ये अच्छा प्रॉपर मतलब ग्रो करता है तो ये बहुत सुंदर लगती हैं। जब मैंने भी लिया था तब ये बिल्कुल छोटा सा था, मैंने शायद वीडियो भी शेयर किया था आपके साथ, किसी से मंगवाया था मैंने। तो ये भी दोस्तों एक बहुत अच्छा प्लांट है। थर्ड है भैया आपके पाम के प्लांट। देखो ये तो सबको ही अच्छे लगते हैं ना, पाम के तो कोई भी वैरायटी अच्छी लगती है, लेकिन अरीका पाम, रेक्सोना पाम, इनकी पत्तियां इस तरह की ना लाइट लाइट सी होती हैं कि जो बड़ा रिफ्रेशिंग सा लुक देती हैं आपके garden को। तो पाम की तो वैसे भाई देखो सारी वैरायटी ही खूबसूरत होती है। तो ये जो अरीका पाम है, रेक्सोना पाम है, इनकी कुछ बात ही अलग है। ये बड़ा अच्छा एक ग्रीन लुक देती हैं आपके garden को और जो भी आपका आउटडोर एरिया है तो ये प्लांट भी भाई सबके पास ज़रूर होने चाहिए। और ये जितने प्लांट मैं आपको बता रही हूँ, कोई इतनी खास केयर भी नहीं मांगते, बस हल्की फुल्की सी आपकी देखभाल होगी इनके साथ और ये खूब सुंदर चलेंगे। और मेरे पास भी ये बहुत सारे हैं। और मैंने एक जगह को ना लैंडस्केपिंग के तौर पे तैयार किया था, तो पीछे के एरिया को हाइट देने के लिए मैंने इसको रखा हुआ है। तो इस तरीके से आप भी कर सकते हो क्योंकि ये काफ़ी ऊंचे तक जाती हैं। और नेक्स्ट है भाई अपना क्रोटोन्स। क्रोटोन्स में बहुत सारी वैरायटीज आती हैं, बहुत सुंदर लगते हैं क्रोटोन्स भी। अगर देखो पीछे की हाइट आपने इस एरोकेरिया से, पाम से, इनसे दे रखी है, फिर आपने ये बड़े पत्तों वाले प्लांट रख रखे हैं, फिर उसके आगे आपने क्रोटोन्स रख रखे हैं, क्योंकि इतनी ज़्यादा हाइट तो नहीं गेन करते। तो मतलब एक बहुत सुंदर ब्यूटीफुल सा व्यू आता है आपके garden का, एक आपके सिटिंग एरिया का, जो कि आपके best house plants में से है। तो ये Plants आपके पास ज़रूर होने चाहिए। क्रोटोन्स की भी कोई भी वैरायटी जो आपको पसंद हो वो आप रख सकते हो। फिलहाल जो भी मेरे सामने आ रही है मैं वही दिखा दे रही हूँ आपको, आ, लेकिन इसमें बहुत सारी वैरायटी आती है दोस्तों, आपकी पसंद के अनुसार, आपकी कलर चॉइस के, पत्तियों के अनुसार, बड़ी पत्ती पसंद है, छोटी पत्ती पसंद है, फिर पत्तियों में भी इतनी सारी शेड है ना, तो बहुत सुंदर प्लांट है। और ग्रोइंग के सारे तरीके मैंने अलग से बता रखे हैं, एक एक प्लांट के बारे में ग्रोइंग का अगर आप तरीका देखोगे इनका कैसे इनको उगाते हैं वो भी मैंने आपके साथ शेयर किया हुआ है, वो आप अलग से फिर देख लेना। नेक्स्ट अभी आपके syngonium के Plants, मनी Plants हो गए आपके, इस तरीके के जो प्लांट है जो हम कटिंग के जरिए बड़े आराम से उगाते हैं, ये भी एक बहुत रिफ्रेशिंग लुक देते हैं आपके garden को। और अगर आपके बड़े बड़े पोट्स रखे हुए हैं साइड में, उनमें आप लगा देते हो, या एक वर्टिकल व्यू देते हो मनी Plants को आप मुँह स्टिक के साथ लगा के, तब भी बहुत सुंदर लगते हैं। सिंपल अगर वैसे रखे हो गोलाई में तो भी ये बहुत सुंदर लगते हैं। तो ये भी दोस्तों बहुत सुंदर प्लांट है। syngonium में भी बहुत सारी वैरायटी है। फिलहाल मेरे पास जो है मैं दिखा देती हूँ, इसमें अब आजकल बहुत वैरायटी आ गई है। इसको तो आप ना आउटडोर जैसे एरिया है, आपकी टेबल वगैरह रखी हुई है, वहां पे भी आप इसके जो स्मॉल वैरायटी आ गई है ना आजकल ड्वार्फ वैरायटी बोलते हैं, तो वहां भी आप इसको रख सकते हो। नेक्स्ट है अभी डमकेन। डमकेन भी बहुत सुंदर प्लांट है, थोड़ा थोड़ा सा पॉइजनस है ये उनके लिए जिनके घर में छोटे बच्चे हैं या पेट्स हैं, आ, तो वो थोड़ा सा ध्यान करके लगाना। लेकिन जिसके यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना तो पेट्स हैं ना छोटे बच्चे हैं, वो तो कहीं भी रख लो इसको। तो ये भी दोस्तों बहुत सुंदर प्लांट है, डमकेन, जिसको कि डिफेनबेचिया बोलते हैं। तो ये भी एक बहुत खूबसूरत प्लांट है जो कि best house plants में से है, ये आपके पास जरूर होनी चाहिए। अब तक भाई हमने देखे हैं वो वाले प्लांट <laughs> जिनमें कि कोई ज़्यादा फूल नहीं आते, आ, तो मुझे अच्छे लगते हैं प्लांट, इनकी एक अपनी ब्यूटी है इन Plants की, भले ही इनमें फूल नहीं आते। इसीलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये वीडियो कि आ, अगर आप वैसे ही garden तैयार करते हो तो इन Plants को भी देखो जरूर जगह दो। नेक्स्ट है भी, अब आप कहोगे आपने डेकोरेशन का तो कुछ बताया ही नहीं, हैंगिंग बास्केट का है, स्मॉल पॉट्स का, या स्टैंड्स पे हम क्या रख सकते हैं, तो उसके लिए भाई आपके लिए ये बेबी सन रोज के प्लांट हो गए, कैलन कोई के प्लांट हो गए, और रोहियों के प्लांट हो गए, तो इस तरीके के छोटी छोटी वैरायटी के Plants आप एक साथ इकट्ठे करके लगा सकते हो, जिससे कि आपके स्मॉल पॉट्स भी बिल्कुल भरे भरे लगेंगे। और जिस तरीके से देखो मैंने रख रखे हैं ये स्टैंड में, ये छोटे छोटे से गमले फंसा रखे हैं और इनमें खूब सारी वैरायटी लगा रखी है, तो आपके जो स्टैंड है ना वो भी बड़े मतलब एकदम डेंस लगेंगे, भरे भरे से लगेंगे। और ग्रीनरी तो अच्छी लगती लगती है, लेकिन जो उसका लुक निकल के आएगा ना जैसे आप देख रहे हो तो बहुत अच्छा लगेगा। और भाई अगर स्टैंड पे नहीं लगाने, वैसे ही हैंगिंग बास्केट टांगनी है, तो भाई ये सबसे बेस्ट प्लांट लगते हैं मुझको एस्पेरेगस के, तो ये भी आप लगा सकते हो। और इसकी भी कोई खास देखभाल नहीं है, हमेशा हरे भरे रहने वाले पौधे हैं, कोई इतनी केयर भी नहीं मांगते। तो इसके भी बल्ब आप अलग अलग करके डिवाइड करके हैंगिंग बास्केट तैयार कर सकते हो, लगा सकते हो। नहीं है तो एक बार ले आओ, फिर आप उसको मल्टीप्लाई करते चले जाओ। तो ये भी आपके बेस्ट प्लांट में से है एस्पेरेगस के प्लांट। इसको आप जिस तरह से मैंने लगा रखे हैं डेकोरेटिव, ये सिरेमिक के बकेट में लगा रखे हैं, कोकोपीट की ये हैंगिंग बास्केट में लगा रखे हैं, बहुत जगह लगा रखे हैं मैंने तो। तो ये भी आप बड़े आराम से लगा सकते हो। ये भी दोस्तों best house plants में से है। तो मैं ऐसा कोई प्लांट नहीं बता रही आपको जो कि एक ही तरफ आप रख दो, सारी की सारी चॉइस आपकी अपनी है, चाहे उस प्लांट को आप हैंग करके लगाओ। कुछ प्लांट मैंने आपको रखने वाले बता दिए हैं, कुछ हैंग करने वाले, कुछ डेकोरेशन के, ताकि आपका घर एक पूरा का पूरा सुंदर सा व्यू लेके आए कि देखो स्टैंड भी रख रखे हैं इन्होंने तो, इन्होंने तो हैंगिंग बास्केट भी टांग रखी है, इनके तो फूल भी खिल रहे हैं, इनके तो डेकोरेशन के भी प्लांट हैं, है ना। तो कितना अच्छा लगता है फिर घर ऐसे। और नेक्स्ट प्लांट है भाई आपका ये, ये मैंने कटिंग से उगाया था भाई, ये है बोगनविला की बेल। और दोस्तों बोगनविला में इतनी वैरायटी आ गई है, कहीं में गुच्छे वाले फूल खिलेंगे, कहीं में पूरी ऐसे बेल सी बन जाएगी। और बिल्कुल इसको बड़े आराम से आप कटिंग से उगा सकते हो, नहीं उगा सकते हो तो एक बार आप ले आओ नर्सरी से जाके अलग अलग रंगों के और अपने गमलों में सजा दो, वो आपकी अपनी इच्छा, आप इसको बेल बनाओ या प्लांट लगाओ। और बालकनी में भी दोस्तों बहुत अच्छे लगते हैं बोगनविला की बेल वाले प्लांट। क्यों, धूप तो ज्यादा पड़ती है, केयर ज्यादा मांगते नहीं, ये तो जितनी धूप पड़ेगी इन पे उतने फूल खिलेंगे और उतनी आपकी बालकनी खूबसूरत लगेगी देखने में दूर से, है ना। आप खुद भी बैठोगे तब भी अच्छी लगेगी, कोई वैसे घर के आगे से जा रहा होगा उसको भी सुंदर लगेगी, है ना। तो ये बहुत सुंदर प्लांट है, ये दोनों रूप आप इसके देख लो। देखो ये बेल पे भी फूल आ गए हैं, ये भी मैंने कटिंग से उगाई थी और जो रखी हुई कटिंग लगाई थी उस पर फूल आ गए हैं। तो ये आपकी अपनी चॉइस है, आपने इसको रखना है या आपने इसको बेल के लिए तैयार करना है, वो आप अपने आप देख लेना। तो बोगनविला भी फूलों के प्लांटों में से मेरा नंबर वन है, क्योंकि केयर नहीं मांगता और गर्मी में सबसे बड़ी <laughs> बात इसकी यही है, जितनी इसकी कम केयर करोगे ना, जितना पानी कम दोगे, उतनी इस पे फ्लावरिंग ज्यादा होगी। तो ये बेस्ट प्लांट में से है।
तो ये भी आपको ज़रूर लगाना चाहिए बोगनविला, आपको देख के बड़ा अच्छा लगेगा। नहीं बेल बनाते तो आप इसको प्लांट की तरह ही रखना, फिर भी आपको देख के बहुत अच्छा लगेगा। तो ये बोगनविला की बेल भी आपके घर में ज़रूर होनी चाहिए। अब आते हैं दूसरे प्लांट जो कि फूल देते हैं, तो वो है भी मेरे हिबिस्कस के बेस्ट प्लांट, जो कि फ़िलहाल तो अभी फूल नहीं आए हैं इन पे, क्योंकि मैंने इसकी काफ़ी कटाई छटाई कर दी थी, लेकिन ये आपके garden में ज़रूर होनी चाहिए। इसकी पत्तियों की शेप देख रहे हो आप, है ना, कितनी सुंदर लग रही है। देखो भले फूल भी नहीं आ रहे, लेकिन पत्ती इसकी इतनी सुंदर है, कितनी रिफ्रेशिंग लुक आती है हिबिस्कस की आपके garden में। और वेरीगेटेड भी मैं आपको दिखाऊँगी, वो भी आपको ज़रूर रखना चाहिए। उसके पत्तों का कलर ही और होता है, वो भी बहुत सुंदर लगते हैं garden में। तो आज मैं अपनी पसंद के आपको प्लांट बता रही हूँ, जिससे कि आपके पास होंगे तो आपको पता है कि इनकी खूबसूरती क्या है, और नहीं है तो फिर आप इसको लेके आना, लगाना, फिर आप देखना आपको कितना अच्छा लगेगा देख के। तो हिबिस्कस के दोस्तों वैसे ही बहुत अच्छे प्लांट है, हाइब्रिड वैरायटी ले लो या इसकी ऐसे देसी वैरायटी ले लो, बड़े बड़े फूल आते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं garden में, और नहीं भी फूल आए तो भी ये बहुत खूबसूरत लगते हैं। आएँगे क्यों नहीं आएँगे, ज़रूर आएँगे। तो सारी गर्मी भर फूल देने वाला पौधा है ये। और नेक्स्ट है भाई जो मुझे बहुत अच्छा लगता है, पता नहीं आपके पास है नहीं है, है तो मुझे बताना जरूर कमेंट करके, गोरी चोरी के प्लांट। और ये बहुत सुंदर प्लांट है दोस्तों, इसमें ऐसे गुच्छे में फूल आते हैं, बिल्कुल मेरे भी गमले में लगा हुआ है। तो इस बात की चिंता मत करना कि हमारे पास जमीन नहीं है, क्यारी है। इन सब पौधों को आप अपनी balcony में रख सकते हो, ऐसे एरिया में रख सकते हो जहाँ धूप आती है, अपने टेरेस पे रख सकते हो आप। सारे के सारे वही प्लांट है जो ये फूलों वाले हैं। तो ये भी दोस्तों बड़े सुंदर प्लांट है भाई, सुबह सुबह देख के ना इतनी एनर्जी मिलती है इस पौधे को, तो मतलब दिल खुश हो जाता है इस पीले रंग को देख के। ऐसा चटक पीला रंग है ये, मतलब मन एकदम खुशी से भर जाता है। येलो कलर वैसे भी आपने सुना होगा, हैप्पीनेस का साइन है, प्रसन्नता का प्रतीक है। हमारी स्माइली की बॉल्स भी येलो कलर की होती है ना, तो इसीलिए ही ये प्रसन्नता का भी प्रतीक है, एनर्जी का प्रतीक है। तो आपको इस तरह के फूल भी अपने garden में रखने चाहिए जिनको देख के आपको खुशी मिले। तो ये इसको बोलते हैं yellow bells flowering plant, Tecoma stans भी बोल देते हैं। तो ये भी आपके पास भी जरूर होना चाहिए। और भाई जगह जगह garden में आपके कनेर के पौधे भी होने चाहिए जो कि हमेशा फूल देते रहते हैं। वो गुच्छे में भी दे सकते हैं, अलग अलग भी दे सकते हैं, इनमें बहुत सारे कलर पाए जाते हैं। और देसी वैरायटी हो चाहे इसकी हाइब्रिड वैरायटी हो, दोनों ही वैरायटी इसकी गमले में बहुत खूबसूरत लगती है। चाहे आप ज़मीन में लगाओ या गमले में लगाओ, वो आपकी अपनी इच्छा है। लेकिन ये प्लांट भी आपके garden में ज़रूर होना चाहिए। ये तो भाई अगर आपके घर के सामने भी जगह है ना, वहाँ भी लगा दो इसको, तो कोई जानवर भी नहीं छूटता। और फूल जब घर के आगे खिले होंगे तो भाई मज़ा ही मज़ा है। और फूल देख के तो दोस्तों वैसे ही घर की जो लुक है ना, वो कई गुना ज़्यादा बढ़ जाती है। जिस घर में ग्रीनरी ना हो, gardening ना हो या पौधे ना लगे हों, पता नहीं मुझे वो घर ज़िंदा सा नज़र नहीं आता, भले ही आपने कितना सुंदर बना रखा हो, लेकिन अगर पौधे रखे हो ना तो घर की ब्यूटी में चार चाँद लग जाते हैं। तो आपकी यही कोशिश होनी चाहिए कि घर के साथ साथ आप अपने garden को भी मैनेज करो, छोटा सा garden एरिया बनाओ और garden एरिया नहीं भी बना रहे हो तब भी आप डिश रख रखे, उसमें गमले रख रखे, तब भी ये प्लांट आप उगा सकते हो, ताकि आपको कुछ व्यू तो मिले ग्रीन चीज़ों का, ग्रीनरी का, जिससे आपकी अट्रैक्शन उनकी तरफ़ बढ़े और फिर आप और लगाने के लिए मोटिवेटेड हो। और ये जो मैं वो प्लांट कह रही थी ना आपको वेरीगेटेड हिबिस्कस, ये देखो कितना सुंदर लग रहा है ना, बिल्कुल इसकी पत्तियों का कलर कितना प्यारा है और बिल्कुल garden में एक अलग लुक दे रहा है ये। तो इसकी भी आप ट्राई मारना अगर आपके पास नहीं है तो, और जहाँ से आप पौधे लेते हो उसको बोलना, वो ला के देगा। तो ये भी बहुत अच्छा लगता है। ये आप खुद ही देख लो, मुझे कहने की भी जरूरत नहीं है ना, ग्रीन वाले पत्तों के बीच में, पौधों के बीच में कितना अच्छा लुक आ रहा है इसका, है ना, बिल्कुल एकदम अलग सा। और नेक्स्ट है भाई सुंदर रूपा के प्लांट, जैसा इसका नाम वैसा इसका रूप रंग, और ये प्लांट भी आपके garden में जरूर होना चाहिए, इसका तो नाम ही इतना खूबसूरत है। और ये भी दोस्तों मेरे best house plants में से है। प्लांट तो मेरे पास बहुत सारी हैं, लेकिन ये प्लांट मैं सोचती हूँ कि सबके पास होने चाहिए भी ये वाले, चाहे किसी में फूल आते हों चाहे ना आते हों, लेकिन ये ऐसे कुछ कॉमन से प्लांट हैं जो भी gardening के शौकीन लोग हैं उनके पास ये पौधे जरूर होने चाहिए। तो इसको मैं कटिंग से उगाती रहती हूँ, बहुत सारे मैंने पौधे उगा रखे हैं। तो ये भी दोस्तों बहुत अच्छा प्लांट है गर्मियों का, आपको इसे जरूर लगाना चाहिए। और बहुत सुंदर प्लांट है ये, देखने में भी सुंदर है, और जब इसके छोटे छोटे फूल खिलते हैं ना गुच्छे से में पूरा बंच खिल जाएगा तब और भी सुंदर लगेगा। तो ये प्लांट भी आपके पास जरूर होना चाहिए और बहुत सुंदर है ये प्लांट भी। और भाई नेक्स्ट आते हैं हमारे प्यारे प्यारे से sadabhaar के फूल। इसमें आपको बहुत सारे कलर मिलेंगे हाइब्रिड में तो, लेकिन देसी में आपको इसके व्हाइट और पर्पल, पर्पल कलर मिलेंगे। और यकीन मानो दोस्तों, अगर आपके garden में जगह जगह पे थोड़ी थोड़ी दूरी पे जब आपने ग्रुप बना के Plants रखे हुए हैं इस तरीके से मेरे की तरह, अगर बीच बीच में फूल खिल रहे हैं ना भाई मजा आ जाता है garden का। और कोई फूल खिले ना खिले, sadabhaar आपका हमेशा साथ देगा। इसका नाम ही sadabhaar है, चाहे आपकी गर्मी का मौसम हो सर्दी का मौसम हो, ये फूल आपके हमेशा garden में खिले रहेंगे। तो लास्ट में मैंने इसका नाम जान के लिया, भाई ये तो प्लांट देखो सबके पास होगा ही, और ये मेरा फेवरेट प्लांट भी है। भले ही कितना ही कॉमन लगता हो आपको ये, लेकिन ये बहुत अच्छा प्लांट है दोस्तों, आयुर्वेद की दृष्टि से भी वैसे भी। तो बस अब भी मैं भी थक गई हूँ बोलते बोलते <laughs> और, और फिर किसी प्लांट के बारे में फिर दूसरे वीडियो में बताऊंगी। फिलहाल तो इस वीडियो को एंड करते हैं। पहले ट्राई करो आपके पास कौन सा प्लांट नहीं था इनमें से, उसको लाने की कोशिश करो। तो बस thank you very much, take care of you and your plants.